बास सेना में से एक है भारतिय वायू सेना भारतिय सशस्त्र सेना का एक अंग है चुवायू युद वायू सुरक्षा एवं वायू चौकसी का महत्वपूंट काम देश के लिए करती है भारतिय वायू सेना युद के मैदान में भारतिय सेना के सेनिकों को हवाय समर्थन तथ सामरक और रणनी ते के एलिफ्ट करने की क्षमता प्रदान करता है भारतिय वायू सेना कि तेज और हैरतांगे इस कारणामों पर देश के नागरिकों को इस पर गर्व है आज देश का हर युवा भारतिय सेना में भरती होना चाहता है चाहे फिर इंडियन एर फोस होए और फ है ग्रूप Y हर वर्ष इंडियन एर फोस X और Y ग्रूप के लिए रिकूरूट्मेंट नोटिफिकेशन जारी करता है सबी केंडिडिट्स जो भी एर फोस ज्वाइन करना चाहते हैं वह इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं ग्रूप X की पोस्ट में अप्लाई करने क होना आनिवार है तथा इसके साथ केंडिडिट्स के पास बफ बाहरवी कशा में फिजग्स और मैत का होना भी जरूरी है यानि की केंडिडिट्स का सांस से बाहरवी क्लास में पास होना जरूरी है Group Y की Post में Apply करने के लिए Candidates को किसी भी विशे से बाहर वी में पास होना चाहिए और इसके साथ ही Candidate के बाहर वी कक्षा में कम से कम 50% होने चाहिए दोस्तों आईए अब जानते हैं इंडिन एर फोस की आईउ सीमा के बारे में इंडिन एर फोस में एक्स ग्रूप एंट्री के लिए आईउ सीमा 17 सेकंड 21 वर्ष तक है अगर आप B8 के बाद आवेदन करते हैं तो आईउ सीमा 20 रंड 25 वर्ष है और यदि आप Master Degree Plus B8 के बाद अप्लाइ करते हैं तो आईउ सीमा 20 सेकंड 28 वर्ष तक होती है एर फोस में वाई ग्रूप के लिए आईउ सीमा 17 सेकंड 21 वर्ष के बीच होती है जबकि म्यूजीशन ट्रेट के लिए आईउ सीमा 17 से 25 वर्ष है दोस्तों आईए अब हम जानते हैं इंडिन एर फोस की सेले प्रक्रिया मुख्य चार पड़ाव में होती है सबसे पहले सभी क्या इंडिडेट के लिए रीटन एक जाम का आयोजन किया जाता है जो भी केंडिडेट रिटन टेस्ट में पास होता है उसको फिजिकल टेस्ट के लिए सालेक्ट किया जाता है जिसमें केंडिडेट से दिकाल चेक अप होता है और फिर लास्ट में आल इंडिया सलेक्ट लिस्ट में सिलेक्टड केंडी डिट्स के नाम पब्लिश किये जाते हैं। दोस्तों इंडियन एरफोस में सलेक्ट होने के लिए आप टाइम टेबल बनाकर रेगुल स्टाडी करें। साथ ही आप हर दिन फिजी कर एक्सरसाइज करके आप अपने स्वास्थ का अच्छी से ध्यान रखें एवं तयारी के लिए अच्छी क्वालिटी की बुक्स का प्रयोग करें। इन सभी बातों का ख्याल रखकर आप आसानी से एरफोस में सलेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, जो अगर आपको हमारा ये विडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक और इस चानल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ताकि आगे भी आपको हमेशा ऐसे ही हमारे नौकरी से जुड़े वेदियो स्प्री में मिल सके आपका बहुत बहुत शुक्रिया।